यह है फेंड्स में दीपकुपता वेलकुम तू मैं यूतुब चैनल तो आज ने लेक्चर है और फोर्कास्टिंग यूपर और फोर्कास्टिंग के लेक्चर है आज का अज अन्द लिस्ट स्क्वाइर के ऊपर इतो सम में दे रहा हूं आज यह सम एक्जाम में आया हुआ है फोर मुमे इस्टी के डो बार और 10 marks के लिए एक बार आया हो है में 15 में कोश्टिन नमर 4B में और एक बार आया हुआ है में 12 में कोश्टिन नमर 4A में फोर 10 marks तो यहां पर दीए क्या बोला है estimate the cell forecast for the year 2000 using the exponential smoothing forecast take alpha equal to 0.5 and the forecast for year 1995 वो करना है as क्या बोल रहा है कि the forecast for year 1995 as 160 into 1025 units आया हुआ है आपका अपका ना यह बोला गया है और यहां पर extra यहां पर आया है कि compare and देखिए यह समझो है कि मतलब जो forecasting जो type 1 उस तरह है और प्रस यहां पर बोला गया है कि compare और compare खरो compare the forecast compare the forecast with list square method with list square method with the list square method चले तो हमनों देते हैं इस sum को हमनों किस तरह solve करेंगे तो सबसे पहले मैं जा करूँगा इसको इसको मैं solve करूँगा यह sum को with the help of list square method ओके now with the help of list square method ओके यह time series का समय कौन समय यह time series का समय यह sum time series का है तो यहाँ पर table लगेगा अब भी time series का सम है that is case 1 है यहाँ पर तो case 1 के लिए मुझे फॉर्म लगता है a is equal to जो फॉर्म है y is equal to a plus bx उसमें लगता है a is equal to summation y divided by b is equal to summation xy divided by summation x का square तो यह सब मैंने यहाँ यहाँ पर table में लिएके रखा है okay sales कितना है यहाँ पर यह plus 1 और यह plus 2 यहाँ पर आता है okay किस तरह से आता है तो मैंने बता है फिर भी एक बर जो लोग नहें उनको बता देता हो किस तरह से आता है क्या करना है यह value यहाँ पर 1997 minus 1997 कितना है 0 now इसकी जो value पहला value उसको change करते जाओ क्या है 96 करो 6 कितना है minus 1 फिर चेंज करो कितना है उपर 95 95 minus 2 फिर कितना है 97 97 तो हो गए 98 plus 1 99 2 ओके आगे यहाँ पर आव डेविशन की आएगा square करना है तो यह आएगा यहाँ पर 4 यहाँ पर 1 0 1 यहाँ पर 4 multiply करो यहाँ पर तो minus minus 0 plus plus यहाँ आएगा 3 ओके यह कितना आएगा 360 180 इंटू 360 यहाँ पर आएगा 168 यहाँ पर आएगा 170 188 इंटू 2 कितना आएगा यहाँ पर 376 तो यहाँ पर क्या करोगे आप fine turn है तो कितना आएगा a is equal to summation y divided by n तो यहाँ आएगा summation y लिकलने आपको तो यह होगा summation addition करोगे इसका तो यहाँ आता है 865 कितना आता है 865 865 divided by n 865 divided by 5 तो यहाँ आएगा यहाँ पर 173 कितना आएगा आएगा यहाँ पर 173 ओके देखना है addition कर लो 180 प्लस 168 प्लस 159 प्लस 170 प्लस 188 sorry 182 ओके आएगे 865 965 divided by 5 कितना है 173 summation xy summation xy कितना आ रहे हाँ पर summation xy summation xy यहाँ पर देखी कितना आता है minus 360 minus 168 plus 0 plus 170 plus 376 कितना आगे यहाँ पर 18 तो यह हो गया 18 divided by summation x the whole square यह कितना आता है addition करके यहाँ आ रहा है यहाँ पर addition 10 तो यहाँ पर divide by 10 तो यह हो गया 1.8 कितना हो गया 1.8 तो यह ग्राफ बनेगा इसका straight line का y is equal to a plus bx तो यह हो जाएगा a value 173 plus 1.8 into x क्या बोला है find करने कि कौन से यह के लिए बोला है for the year of 2000 यहाँ पर 2000 करता हो आपको पता है median क्या क्या करोगे 2000 2000 minus median क्या है 1 1997 1997 1997 यह हो गया यहाँ पर 3 क्या आपर forecast 3 मतलब forecast for year यहाँ पर आएगा forecast for year 2000 that is comma x equal to bracket में लिखोगे 3 तो यह हो जाएगा y is equal to forecast for year 2005 कितना हैगा आपका यहाँ पुट करोगे 173 plus 1.8 into 3 कितना हो गया 178 178.4 यह क्या होगा आपका sell होगा sell into 10 raise to 5 इतना आपका sell होगा क्योंकि यहाँ पर 10 raise to 5 दिया है करके आएगा 10 raise to 5 आएगा समझगे आपको यह अभी इसकी बत क्या बोला गया आपको इसको बोला गया कि solve करो इस sum को मतलब compare करना था list square से list square के लिए मेरा value आ गया अभी इसको solve करूंगा में with the help of exponential method किसके help के तुरू with the help of exponential method now as per the exponential method okay now यहाँ पर रिखता हूँ में as per exponential as per the exponential method formula के है f of t is equal to f of t-1 f of t-1 plus alpha dt-1 minus f of t-1 okay यह में क्या है मेरा formula का तो यहाँ पर मुझे पता है year कितना आएगा period मतलब यहाँ पर आएगा year year क्यों आएगा आएगा आपर demand demand जो sale का है आपर sale लिखना है sale लिखो then क्या बोला आपर forecast okay यहाँ पर क्या आएगा यहाँ पर आएगा क्या आएगा आपर forecast आएगा forecast forecast पीछले पिरेट का forecast यहाँ पर मुझे दिया है पर data लिखो 1995 के लिए 180 है okay उसा forecast कितना आया था इसने बोला है कि 160 है रहे कितना आया था 160 यहाँ पर 10 rest to 5 यहाँ पर भी 10 rest to 5 then 1996 then 1997 then 1998 then 1999 180 के वर यहाँ पर यहाँ पर 168 then 159 then 170 then 188 okay यह forecast मुझे पता है दिया है मुझे कि इसका इतना forecast आ रहा है करके now I have a formula you know कि मैं पास formula है इसका f of t okay मुझे लिकालना है किसके लिकालना है इसका मुझे दिया हुआ है मुझे भी इसके लिकालना है okay तो देखिए किस तरह से इसको solve करते है भी यह पर बोला गया alpha is equal to .5 कितना बोला है alpha is equal to .5 तो देखिए किस तरह से आएगा f of t लिकालना है मुझे f of year 1996 लिकालना हो okay मतलब f for year 1996 लिकालना है तो is equal to आएगा previous period का forecast मतलब forecast for year 1995 plus alpha that is .5 then bracket of demand कितना demand था उसका previous period में मतलब demand in 95 minus forecast in 95 समझा आपको तो यह आएगा यहापर देखिए यहापर लिखता हूँ में forecast for year 1995 कितना था 160 plus alpha .5 demand कितना था 95 में 180 था forecast कितना आया 95 में forecast आया 160 कितना आया 160 okay solve को रूंगा मैं इसको normal mode कर लेता हो पहले में 160 plus .5 180 minus 160 कितना था यहापर इसका वैलू है 170 कितना था 170 तो उसकी तर से पिछले 20 का कितना होगा year 97 का कितना होगा 97 का होगा previous period forecast कितना था previous period का forecast आया 170 आया 170 plus 0.5 demand of previous period कितना है previous period का demand 168 कितना है 168 minus forecast of previous period that is 170 okay यह आता है मेरा answer 169 similarly इसके लिए 98 के लिए forecast for previous period that is 169 plus 170 then 170 minus क्या आयगा 170 okay 170 minus कितना है okay forecast 164 कितना है 164 यह यह यहां पर आयगा for year 2000 क्या आयगा 177.5 this is the answer okay for the year 2005 using the exponential method और मैं solve किया इसको using the least square method कितना यह 178.4 तो compare करोगे तो दिखेगा कि y forecast इसके लिए इतना आया है कितना 178.4 into 10-5 using the least square method और using the exponential method कितना आया है 177.5 into 10-5 using the exponential smoothing method okay so thank you for watching my video